अब ये Energy Conservation की जो घरों की बात की थी ना, तो वो घरों के लिए तो एक ख़ास मिकदार में वो होती है, चूँकि घर बहुत ज़्यादा है, इंडस्ट्रीज उस हिसाब से कम है, तो यकीनन उनकी जो अफेक्ट इफेक्टिवनेस है वो भी ज़्यादा है। लेकिन हमारी बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो उसके अंदर Energy Conservation के अंदर काफ़ी ज़रूरत होती है, क्या क्या करना चाहिए उस इस सिलसिले के अंदर। वो रिसाइकलिंग उसमें भी अटैच हुई हुई है। जैसे मैंने यहाँ पे लिस्ट बनाई हुई है ना, इसमें आप देख रहे हैं फूड इंडस्ट्री में, फूड इंडस्ट्री में क्या है, पैकेजिंग है ना, बहुत सारी पैकेजिंग उसके अंदर आती है, तो उसके अंदर आप कैसे उसको रिड्यूस कर सकते हैं। ये कि आप हर चीज़ को प्लास्टिक में रैप करके बेचना, वो तो हेल्थ वाइज शायद अच्छी हो, लेकिन वो फिर वो प्लास्टिक रैप कहाँ जाता है, वो प्लास्टिक रैप गार्बेज में जाता है। वो प्लास्टिक के प्रॉब्लम से मैंने आपको पहले ही डिस्क्राइब कर दिए थे। अब यहाँ हमारे पास जो अब बिल्कुल एक फैशन हो गया है बल्कि कि आप जाएं बाज़ार में तो कोई भी चीज़ हो, गर्म हो ठंडी हो, वो सब आपको प्लास्टिक बैग में मिल जाती है। वो कोई अच्छी बात नहीं है, क्योंकि अगर कोई गर्म सी चीज़, कल मैं एक जगह बैठा हुआ था, वो कोई आया, वो चाय का वहाँ पे क्वेटा क्वेटा पराठा चाय ना <laughs> उस जगह का नाम था, तो वो एक कोई आया, उसने मांगी चाय, और मैं देख रहा था उसको, उसने एक वो होता है एक ग्लास था, उसके अंदर एक प्लास्टिक का वो बैग डाला और चाय खौलती हुई चाय उसके अंदर डाली, वो बंद करके उसने उसको दे दी। वो लीक वीक तो नहीं कर रही थी, वो तो अच्छी खासी प्लास्टिक बैग थी, तो उस, उस हिसाब से तो बहुत अच्छी है। लेकिन उस प्लास्टिक का इतना गर्म होना और प्लास्टिक्स में जो केमिकल्स हैं प्लास्टिसाइज़र, वो फिर उसमें से निकल के आपकी चाय में जाते हैं। मैंने पहले भी बताया था, जैसी गर्मी होगी प्लास्टिक में वो सारे प्लास्टिसाइज़र उसमें से निकल आते हैं। वो कोई बहुत अच्छे केमिकल्स नहीं होते हैं, बल्कि बहुत ही ख़राब केमिकल्स होते हैं। तो वो चाय जो है वो नुकसानदेह हो सकती है। तो हम हमारी तो अब निहारी भी उसमें आएगी, फज्जे के पाए भी उसमें आएंगे, जीला के चने भी उसके अंदर आएंगे, तो वो उसमें ज़रा सा सोचना पड़ता है। उसके बजाय अगर आप कोई पतीला लेके जाएं एल्यूमिनियम का, उसमें लेके आ जाएं, तो उसमें थोड़ा सा डिफ़िकल्टी तो होती है, लेकिन कोई इतनी बड़ी हम लोगों के वो है कि ऐसी छोटी छोटी, जैसे टिन होता, पहले टिफ़िन होता था ना, अब वो टिफ़िन का तो हिसाब ही ख़त्म हो गया। उस किस्म का टिफ़िन हो, दो तीन उसके केसेस हों, एक में आप निहारी डालें, एक में दाल डालें, एक में आलू पालक डालें और लेके आ जाएं, कोई मसला नहीं है। उस, उसको बाद में जाके धो लें, उसको रिसाइकिल करने की ज़रूरत नहीं होती प्लास्टिक वगैरह के लिए। तो वो एक वो वो चीज़ होती है फूड के अंदर ये। और मैं तो इंडस्ट्री की बात बता रहा हूँ, इंडस्ट्री में भी सारी चीज़ें हम प्लास्टिक रैप में आ आनी शुरू होती हैं, जहाँ घी के डब्बे के बजाय प्लास्टिक के बैग में घी मिल जाता है। तो ये तो बड़ी, फिर उसका कोई वो नहीं है ना, कोई साइकिल नहीं बना हुआ है ना कि उस प्लास्टिक को निकाल के फिर उसको साफ़ करके फिर उसको रिसाइकिल करेंगे। वो प्लास्टिक तो गार्बेज में गया तो चला गया। टीन का डिब्बा आपने खाली हो गया घी से तो आप कबाड़ियों को देंगे तो वो जाके उसे रिसाइकिल करेगा, वो मेल्टर को देगा या उसको काट के फिर एक वो बनाएगा फ्लैट, उससे कुछ और चीज़ें बनेंगी, खिलौने बनेंगे। वो वो कॉन्सेप्ट जो है वो उससे प्लास्टिक इस्तेमाल करने में ख़त्म हो जाता है। पल्प और पेपर के अंदर तो बहुत ही बड़ी बात है कि पेपर सारी, कितना पेपर पब्लिश होता है उसका कुछ फीसद जो है पेपर एक्चुअली वो है प्रोडक्ट जिसके काफ़ी ज़्यादा वो रिसाइकिल हो जाता है और फिर उसको रीयूज़ भी हो जाता है रिसाइकिल पेपर, क्योंकि इतनी इतनी ज़रूरत नहीं होती कि सारा इंक जो है वो काली होती है ना ज़्यादातर, तो वो अगर थोड़ा सा भी कलर उसका पेपर का कम हो तो उससे भी चल जाता है, लेकिन वो उसको रिसाइकलिंग की भी बहुत ज़रूरत होती है। Chemicals, refining, iron and steel, non ferrous metal, cement वगैरह सारी इंडस्ट्रीज़ के अंदर बड़ी गुंजाइश है। ये हमारी पचास फीसद जितनी भी इंडस्ट्री है ना, ये इस इन इन इस इंडस्ट्री में हर जितनी भी इंडस्ट्रियल एनर्जी इस्तेमाल होती है ना, वो इन इंडस्ट्रीज़ के अंदर इस्तेमाल होती है। तो इन पर ख़ास फोकस करना पड़ता है कि इन चीज़ों में किस तरीके से काम किया जाए कि इसमें थोड़ी बहुत बचत हो जाए। बचत के अलावा और भी चीज़ें हैं, पोल्यूशन वगैरह का काम, वो भी इसमें सीमेंट इंडस्ट्री जैसे है, सबसे बड़ी पोल्यूशन करने वाली इंडस्ट्री, कार्बन डाइऑक्साइड की बात नहीं कर रहा हूँ, कार्बन डाइऑक्साइड भी बहुत निकलती है इनसे, लेकिन वो P M two point five particle particle particulate matter two point five micron जो होते हैं ना, जो आपकी हवा में देखें आप सारे बिखरे हुए होते हैं, वो काफ़ी सीमेंट इंडस्ट्री के उसके अतराफ काफ़ी होते हैं। ये वो इतना नहीं होता कि सीमेंट इंडस्ट्री अगर सौ मील दूर है तो सौ मील से दूर से लाहौर तक के पार्टिकल्स पहुँच जाएँ, वो नहीं होता, लेकिन आसपास के इलाकों में उसकी काफ़ी आलूदगी उससे बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो वो लेकिन वो एक एनवायरनमेंट का वो है, मैं अभी इस वक्त सिर्फ एनर्जी की बात कर रहा हूँ। अब ये एक एक और एक नया तरीक़ा निकाला है इन्होंने एनर्जी बनाने का, इलेक्ट्रिसिटी बनाने का, इसको कहते हैं को जनरेशन, को जेन। उसमें और भी एक इसमें वो है इनोवेशन, जिसमें टेम्परेचर जो है जिसको जिसमें कोयला जलाया जाए या गैस जलाया जाए उसको बहुत ज़्यादा कर देते हैं, तो उसकी वजह से कार्बन जो है उसमें बहुत अच्छी तरीके से इस्तेमाल होता है। चाइना में अब देखें आप, लोग कहते हैं कि हर महीने एक नया पावर प्लांट बन रहा है वहाँ पे, चूँकि आबादी इतनी ज़्यादा है और इस्तेमाल इलेक्ट्रिसिटी का बहुत ज़्यादा हो गया है, इलेक्ट्रिक कार्स आ गई हैं बहुत सारी, तो इलेक्ट्रिक बहुत सारी चाहिए, तो उन्होंने एक एक हर एक महीने में एक नया पावर प्लांट बनाना शुरू कर दिया है। तो अब उस हिसाब से आप देखें कितना उसमें पोल्यूशन आएगा, क्योंकि सिर्फ कोल, चाइना के जो पचास फीसद जो एनर्जी आती है वो कोल से आती है, तो अब भी वहाँ पे कोल इस्तेमाल करें। पाकिस्तान में भी थर की दरियाफ्त के बाद अब दो पावर प्लांट वहाँ पे चाइना के लगे हुए हैं ना ऑलरेडी 660 मेगावाट्स के करीब प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो वो वो उसका पोल्यूशन जो है वो अपनी जगह पे है। लेकिन ऐसा हो सकता है कि अगर बनाना ही है, वैसे तो बनाना नहीं चाहिए, लेकिन अगर बनाना ही है तो ऐसे बनाएं कि उसका उसकी जो जो एग्जॉस्ट है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड कम से कम हो, नाइट्रस ऑक्साइड कम से कम हो। ये दो मुख्तलिफ उसमें जाती हैं। आप कार्बन डाइऑक्साइड कम करने के लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा हीट करेंगे ना, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा हीट करेंगे तो नाइट्रस ऑक्साइड ज़्यादा बनना शुरू हो जाएगी, तो उसको ऑप्टिमाइज़ करना चाह करना पड़ता है। तो वो बहरहाल वो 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 चीज़ है, वो क्रिटिकल पॉइंट उसके ऊपर है हीटिंग के लिए, वो एक एक चीज़ है। दूसरी चीज़ जो मैं समझाना चाह रहा हूँ इस वक्त, वो उसे कहते हैं co generation, heat recovery and co generation. ये जितने भी नए प्लांट चाइना में जितने भी लग रहे हैं ना, वो सारे को जनरेशन वाले प्लांट लग रहे हैं। तो उससे क्या होता है कि जैसे मैंने आपको बताया था सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स में कि आप सारी की सारी एक किस्म की एनर्जी दूसरे में नहीं तब्दील कर सकते। इसका मतलब ये कि आपने अगर हीट एनर्जी की ना, कोल जलाने से हीट बनी, हीट बने से आपने स्टीम बनाई, स्टीम से फिर आपने टरबाइन चलाया, टरबाइन से फिर जनरेटर चलाया, जनरेटर से फिर इलेक्ट्रिसिटी निकली। तो ये कि पाँच हो गए स्टेप, हर स्टेप के अंदर आपने काफ़ी काफ़ी सारा लॉस कर दिया अपना। जैसे कार की बात की थी कि उन्नीस फीसद बचती है एनर्जी कार में जिसमें आपकी गाड़ी चलती है, बाकी सब मुख्तलिफ चीज़ों में ज़ाया हो जाती है। वो हम नहीं करते, डिज़ाइन से थोड़ी सी बेहतर हो सकती है लेकिन उससे ज़्यादा बेहतर नहीं हो सकती। ये थर्मोडायनामिक्स है, इसका मतलब है कि एनर्जी एक तरह की तरीके की एनर्जी कम्प्लीटली दूसरे तरीके की एनर्जी में नहीं बन सकती, उसके लिए वेस्ट करना ज़रूरी होता है थोड़ा बहुत। तो वो इसमें यह है कि अब अपने आपने टरबाइन बनाया, वो बॉयलर है, उसमें से स्टीम बनी, स्टीम से वो टरबाइन चला, टरबाइन से आपने जनरेटर चला, अब जनरेटर से आपकी इलेक्ट्रिसिटी निकल आई, ठीक है, ये तो एक प्रोसेस हो गया। अब जो बाकी बची हीट उसका क्या करें? अगर उस हीट को लेके जैसे नीचे लिखा हुआ है ना कंडेंसर वगैरह, वहाँ पे जाके आप उसको हीट से पानी गर्म कर लें, ठीक है। अभी क्या करते हैं आम जो पावर प्लांट्स हैं उसमें जो हीट है वो गर्म तो ठंडा तो करते हैं उसे हीट एक्सचेंजर में, लेकिन सारी जो वो जो हीट है वो स्टीम बन के बाहर निकल जाती है। आप किसी पावर प्लांट की तस्वीर देखें, उसमें एक टावर होगा जिसमें से बहुत सारी स्टीम निकल रही होगी, वो ये एक्सेस हीट जो ज़ाया करने वाली बात होती है। तो वो उस उस हीट को लेके पानी गर्म करने के करने के लिए फिर उस पानी को आप इस्तेमाल करें। गर्म पानी है, आप उसको धोने में इस्तेमाल करें, घरों को गर्म करने में इस्तेमाल करें, जो भी इसका इस्तेमाल हो, लेकिन कम अज़ कम जो वेस्ट हीट थी वो कम्प्लीटली वेस्ट नहीं हुई। इसका ये मतलब नहीं कि आप सारी की सारी हीट रिकवर कर सकते हैं, वो तो फिर वही थर्मोडायनामिक्स का सेकंड लॉ आ जाता है इसके अंदर भी कि आप कुछ उसकी फ़ीसद इस्तेमाल करें, लेकिन कम अज़ कम उतनी फ़ीसद तो इस्तेमाल करें जितनी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस्तेमाल करके फिर उसको आ, पानी गर्म करके उसको, तो इसका मतलब को जनरेशन को जनरेशन इलेक्ट्रिसिटी भी मिली और हॉट वाटर भी मिला, co generation, generation of electricity and generation of hot water. तो इससे टोटल प्लांट की एफिशिएंसी थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती है। अब बाज़ मुल्कों में तो ये हो गया है कि आप अगर अगर आपने बनाना है गैस से या कोल से पावर प्लांट, तो बग़ैर को जनरेशन प्लांट के कोई प्लांट अप्रूव नहीं होता, क्योंकि वरना सारी हीट वेस्ट हो जाती है। इस तरह से आपको कम से कम बिजली के अलावा कोई गर्म पानी भी इसमें मिल जाता है। तो ये एक अच्छी इंडस्ट्री की कहानी है।